डियर फ्रेंड्स, JET 2020 की सेकंड जो काउंसलिंग है, सेकंड सेकंड काउंसलिंग है, उसका उसमें भी दो राउंड होने वाले हैं, फर्स्ट राउंड और सेकंड राउंड। तो आपके जो फर्स्ट राउंड है उसकी डेट्स किस प्रकार है उसकी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो देखिए, सबसे पहले अपन डेट्स की बात कर लेते हैं कि कौन-कौन सी डेट पे क्या-क्या होने वाला है, उसके बाद फिर क्या-क्या नोटिस है वो हम बात करेंगे। तो देखिए, मैं आपको एक-एक करके बता देता हूँ यहाँ पर। तो देखिए, सबसे पहले जो इम्पोर्टेंट है वो ये है कि आपके ऑनलाइन फॉर्म विकल्प कब स्टार्ट होंगे। तो ये आपके मंडे को शाम पाँच बजे से स्टार्ट हो चुके हैं, ठीक है। और ये आपके अट्ठारह तारीख को शाम पाँच बजे तक चलेंगे, ठीक है। अट्ठारह तारीख फ्राइडे तक, अट्ठारह दिसंबर तक ये चलेंगे। उसके बाद संशोधन, अगर आपको ऑनलाइन फॉर्म में कोई गलती हो जाती है, आपने चॉइस फिलिंग कुछ गलत कर दिया हो या आपको चेंज करना हो, गलत नहीं किया फिर भी अगर आपको चेंज करना है तो ये आपके उन्नीस तारीख तक होगा, ठीक है। और जो पहली सूची है कि आपको कौन सी कॉलेज अलॉट हुआ है या जिस किस बच्चे को कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है, यानी कुल मिला के बात करें अलॉटमेंट लेटर है वो आपके ट्वेंटी टू दिसंबर को आ जाएंगे, ठीक है। उसके बाद फिर आपको कॉलेज में जो ऑनलाइन जो आपको फॉर्म जमा करवाना है, फॉर्म और कुछ आपकी फ़ीस वगैरह जो ऑनलाइन जो चीज़ें जमा होगी वो आपके ट्वेंटी फोर तक जमा हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद देखो, मैं आगे बात करता हूँ कि इसमें अगर आपको कॉलेज में अगर रिपोर्टिंग करनी है, यानी ऑफलाइन फिजिकल रिपोर्ट आपको कॉलेज में करना है, तो जो कॉलेज आपको देखो इस बार भी ये बच्चों को प्रॉब्लम हुई थी, सर हम कहाँ जाएँ, कोटा यूनिवर्सिटी जाए या कॉलेज में जाए। तो देखिए, जो कॉलेज आपको अलॉट हुई है, मान लो कि आपको बीबीडी चिमनपुरा कॉलेज अलॉट हो गया, तो आपको चिमनपुरा कॉलेज में ही जाना है और वहीं के जो हेल्पलाइन नंबर है आपके ऑप्शन फॉर्म पर लिखे हुए आएंगे, जो आपको कॉलेज अलॉट होगी उस पर आप सीधा बात करके और कॉलेज वालों से डायरेक्टली बात कीजिए, आपको यूनिवर्सिटी में बात करने की कोई आवश्यकता नहीं है, ठीक है। अब मैं आपको बता देता हूँ, देखो उसके बाद आपको फिर जो पूर्व में भरे गए जो ऑप्शन फॉर्म है उनके द्वारा ही, जैसे जिन बच्चों को कॉलेज नहीं मिली है या जिन्होंने अपवार्ड का लगा दिया है, ठीक है, ट्वेंटी सिक्स को अपवार्ड लग जाएगा। अगर आपको अपवार्ड लगाना है तो फिर उसको बच्चे को ट्वेंटी एट को वापस से कॉलेज अलॉट हो जाएगी, ठीक है। और उसकी शाम पाँच बजे तक, तीस तारीख तक शाम पाँच जो सूची है वो आपको तीस तारीख को शाम पाँच बजे तक सब कुछ बता दिया जाएगा, ठीक है। और उसके बाद आपको कॉलेज में जो ऑनलाइन जो ऑफलाइन आपको मूल दस्तावेज़ जमा करवाने हैं, ऑनलाइन तो तीस तक करवाने हैं, और जो ऑफलाइन कॉलेज में रिपोर्टिंग करनी है वो आपको इकतीस दिसंबर तक कर लेनी है, ठीक है। और उसके बाद यदि सीटें वैकेंट रहती है कॉलेज में तो यूनिवर्सिटी के द्वारा स्पॉट काउंसलिंग करवाई जाएगी, जिसका शेड्यूल आपको आगे बता दिया जाएगा, ठीक है। अब देखो, जो इम्पोर्टेंट जो नोटिस है कॉलेज के द्वारा वो मैं आपको बता देता हूँ। अब सबसे इंपॉर्टेंट नोटिस है वो मैं धीरे धीरे आपको पढ़ के बता देता हूँ, सबका या सबका निचोड़ मैं आपको एक साथ बता देता हूँ कि क्या इसमें है। देखो, ये है कि जो खाली सीटें रह गई है ये काउंसलिंग केवल उसके लिए करवाई जा रही है। सभी कॉलेजों में ज़रूरी नहीं है कि कॉलेजों में सीटें खाली हो या नहीं हो। तो सीट मैट्रिक्स मैंने बता दिया है आपको, उसका वीडियो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक दे रहा हूँ, आप वहाँ से देख सकते हैं कौन सी कॉलेज में कितनी सीटें हैं। फालतू की कॉलेजों की आप या तो आपको कॉलेज उपलब्ध नहीं होगी कल, जैसे आप ऑप्शन फॉर्म भरोगे, या फिर आप अगर ऑप्शन होता भी है तो आप उन कॉलेजों को ना भरें। और देखो मैं आपको ये ये सलाह दूंगा कि जिस कॉलेज में सबसे ज़्यादा सीटें हैं आप उसको सबसे पहले प्राथमिकता दो, ठीक है, क्योंकि प्राथमिकता के अनुसार ही कॉलेज मिलती है। अब देखिए इसमें अब द्वितीय काउंसलिंग के लिए जो बच्चे योग्य हैं वो कौन-कौन से हैं, तो देखो जिन बच्चों ने काउंसलिंग में पार्टिसिपेट पहले नहीं किया था वो भी इस काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, लेकिन उनको सबसे पहले पाँच हज़ार रुपये जो शुल्क है, देखिए ये रहा, ये रहा पूरा का पूरा सिस्टम मैं आपको बता देता हूँ। देखो ये रहा पाँच हज़ार रुपये बैंक शुल्क है, वो सारा का सारा उनको ऑनलाइन जमा करवाना पड़ेगा और जमा करवाने के बाद ही वो ऑप्शन फॉर्म भर सकते हैं। अब जिन बच्चों को कॉलेज मिल गई है वो अपवर्ड मूवमेंट लगाना चाहते हैं, तो देखो सबसे पहले उनको क्या करना होगा, उनको पहले अपनी कॉलेज में रिपोर्ट करना होगा जो कॉलेज उनको मिल गई है, और उस कॉलेज में जाके उनको बताना होगा कि सर हमारे साथ ये प्रॉब्लम हो गई है, हम कॉलेज चेंज करवाना चाहते हैं ये वो, तो फिर उनको वो पैसे रिफ़ंड किए जाएंगे और वो फिर से दोबारा से ऑप्शन फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। और जिन एक वो बच्चे जिन्होंने फर्स्ट काउंसलिंग में लगाया था लेकिन उनको मिली नहीं, अब वो क्या करे, तो सेकंड काउंसलिंग में उनको केवल अपना रजिस्ट्रेशन करवाना है और चॉइस फिलिंग दोबारा से करनी है और उनको कुछ नहीं करना, उनको उनका कोई चार्ज नहीं लगेगा। ई मित्र वाला अपना जो चार्ज लेगा केवल वही होगा, उसके अलावा कोई भी चार्ज आपका नहीं लगेगा, ठीक है। उसके अलावा देखो ये है कि जो आपका जो अभी शेड्यूल आया है कि कितनी तारीख को क्या होने वाला है क्या नहीं होगा, तो इसमें थोड़ा बहुत ऊपर नीचे चेंजिंग किया जा सकता है। तो आप यूनिवर्सिटी की साइट पे लगातार अपडेट मिलती रहती है, आप वहाँ पर बने रहें। यूनिवर्सिटी की साइट ए यू कोटा जेट 2020 है, आप ए यू कोटा डालो, उसमें जेट 2020 का जो ऑप्शन आया उस पर क्लिक करो, आपको सारा शेड्यूल दिख जाएगा, ठीक है। और अगर आपको नहीं दिखता है तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, मैं हमेशा जेट, ICAR और आर पी वी टी के अपडेट्स डालता रहता हूं, तो आप हमारे यूट्यूब चैनल पे भी रह सकते हैं, कोई तकलीफ वाली बात नहीं है। जैसे ही आती है विद इन वन और टू our में मैं डाल ही देता हूँ, ठीक है दोस्तों, जय हिंद।